कई सो साल पूराना सिवलिंग अस्थल आज भव्य मंदिर के रूप में बदल गया है और यह सब कारनामा कर दिखाया है गाउं के चार यूवक ने जी हाँ आप सही सुन रहे हैं यह सब कारनामा गाउं के ही चार युवक ने कर दिखाया है आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग नियूज दरसल यह मामला है उत्तर प्रदेश बलियां जिला रामापटी गाउं जो भिंपुरा नंबर वन में पढ़ता है वहीं का मामला है चार य यह लोग विचार करते हैं कि यहां पर बड़ा मंदिर होना चाहिए और वहीं से कहानी स्टार्ट होती है वो चार लोग आपस में विचार विमर्ज करते हैं और सहमती जाता कर वहां पर मंदिर बनाने का नीड़ाय लेते हैं और देखते ही देखते हो लोग आपस में सहमती बनाकर मंदिर का काम भी चालू करवा देते हैं यहां पर मंदिर का काम जैसे ही चालू होता है ग्रामिडों की नजर पढ़ती है उस पे और सारे ग्रामिड बहुत ही अच्छी खबर है जो सारे ग्रामिड भी उन लोग के साथ जुट जाते हैं और सहयोग में सब के सहयोग से देखते ही, देखते मंदीर का काम स्टाट हो जाता है और वहां पे बहुत ही सांधार मंदीर का काम चलने लगता है जो चार युवक कौन थे उनलोग के बारे में बताना चाहूंगा सबसे पहला युवक थे धननजय यादो थे जो अच्छे दुकान दार हैं जो इलेक्टरोन नमबर पर आते हैं राहूल राहूल है राहूल यादव जो समाज सेवी हैं पढ़ने लिखने के साथ साथ वो समाज का सेवा भी करते हैं गाउं में अच्छे अच्छे काम किये हैं उन्होंने और चाथे नमबर पर आते हैं राजन जो राजन यादव हैं वो भी अपने मेहनत के दम पे कहीं न कहीं अच्छा पाचान बनाई है गाउं में तो ये हैं चार ब्यक्ति जिन्हों ने इतना बड़ा साहत करके इतना बड़ा काम किया है गाउं में इननों को सलूट है और ऐसे अगर लड़के रहेंगे गाओं में तो गाओं का विकास निश्चित है अलकि उस मंदिर को देखकर बहुत ही खुसी हुआ तो मैं सुचा आप तक इस खबर को पहुंचाया जाए जितने भी लोग देखेंगे प्लीज इस वीडियो को सेयर कीजिए और चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं क